सीम गेहलोत ने केंदर पर फिर बोला हमला कहा आज देश में तनाव का माहौल मुद्दों से लोगों को किया जा रहा डाइवर बीचीसी दफ्तर में पूरवर सीम जगनात पहारिया को किया नमन सीम गेहलोत ने कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर फिर चिताया कहा पिछले दिनों कोविट के नए मामलों में हुई बढ़ोतरी इस बार देखने को मिल रहे कोविट के नए लक्षन भाजपा के राष्टी अधियक्षी जेपी नड़ा आज पहुँचेंगे जैपूर एएरपोर्ट से आमीर तक नड़ा का होगा भविस्वागत कल लेंगे भाजपा राष्टी पादधिकारियों की बैठर पियमोदी ने युवाओं को दिया मंत्र गुजरात के वडोद्रा में युवाश शिविर को किया वर्चुली संबो देतर श्री स्वामी नारायन मंदिर का आयोज़द ग्यान वापी पर सुप्रीम कोट में किल तीन बजे होगी सुनवाई निचली अदालत के आदेश पर सुप्रीम कोट ने लगाई रोक तुमारा अड़ासी की ग्यान वापी मजद मामली में इस्पानिय कोट में सर्वे की रिपोर्ट पेश विधाय गिराज सिंग मलिंगा की जमानत मिलने के बाद आज हुई रिहाई समर्थकोनी किया जोरदार स्वागत जैयन से मार पीच के मामले में किया था गिरफता अर्दिक पटिल ने एहमदाबाद में की प्रेस कॉंफरेंस कॉंग्रिस पर साधा निशाना कल कॉंग्रिस से दिया था स्तीफा भरतपूर में एसीबी की बड़ी कारवाई डीक तहसीलदार, रजिस्ट्री, बावू और दलाल पांच हजार की रिश्वत लेते ट्रैप तो जैपूर के विध्यादर नगर पुलिस थाने का कॉंस्टिबल घूस लेते गरफतार जमु कश्मीर में पुलिस को बड़ी काम्याबी, लश्कर के चार आतंकियों समेट पांच को किया गरफतार, बड़ी तादाद में हत्यार और गोला बारूद बरामत झाल